नमस्कार, आप देख रहे हैं भारत न्यूज़ टीवी, खबरों की पड़ताल, आपके साथ मैं हूं अंशु।
कहते हैं समय के साथ सब कुछ बदल जाता है, आधुनिकता के आने से भी बदलाव होता है, लेकिन जिले में आदिकाल से वास करने वाले आदिवासी भील पटलीय समाज के लोगों ने अपनी परंपराओं को जीवित रखा है और लंबे समय से यह परंपरा पीढ़ी दर पीढ़ी जीवित है। आज हम आपको झाबुआ जिले के ग्राम पंचायत नवापाड़ा रोटला में ऐसी ही एक परंपरा, जिसे बाबी जातर स्थानीय भाषा में कहते हैं, देखने को मिली है। ग्राम के किसानों ने बताया कि यह जातर की परंपरा दो सौ से ढाई सौ साल पूर्व से हमारी पीढ़ी दर पीढ़ी बनाती आ रही है और हम भी उसी परंपरा के अनुसार मना रहे हैं। हमारे गांव में कोई भी बीमारी आती है तो हम माता जी को बुलाते हैं, माता जी को पाठ चढ़ाते हैं। यहाँ बाबा देव भी हैं, हम यहाँ बकरा चढ़ाते हैं और हमारे तांत्रिक को धुनाते हैं। हमारे गांव में कोई भी बीमारी आती है तो माता जी और बाबा देव उसे दूर करते हैं। हम माता जी से अच्छी बारिश और अच्छी फसल की कामना करते हैं और फसल आने पर सबसे पहले माता के स्थान पर चढ़ाते हैं और धूप ध्यान करते हैं। जब तक हम माता जी को फसल से प्राप्त अनाज फल नहीं चढ़ाते तब तक हम नहीं खाते हैं। हमारे गांव में कोई भी समस्या हो, कोई भी बीमारी फैल रही हो तो हम माता के पास आकर गांठ बांधते हैं और मन्नत मांगते हैं कि माता जी सब ठीक कर दो, हम दारू और मुर्गा चढ़ाएंगे और हमारी माता जी हमारी सारी समस्या दूर कर देती हैं। हम इसी माताओं के आंगन में छोटे से लेकर बड़े हुए हैं। हमें माता जी और बाबा देव पर बहुत विश्वास है, इन्हीं के भरोसे से हमारा जीवन चलता है। हम आने वाली पीढ़ी को यह भी परंपरा सिखा रहे हैं, वह भी इसी तरह माता जी और बाबा देव की पूजा करेंगे, जिससे गांव में आने वाली हर परेशानी दूर होगी। आज के इस आधुनिक युग ने भी इन किसानों की परंपराओं पर कोई असर नहीं डाला। आज भी कई ऐसी परंपराएं ग्रामीण क्षेत्रों में जीवित हैं जो आदिकाल से चली आ रही हैं और परंपराओं को पीढ़ी दर पीढ़ी यह लोग निभाते आ रहे हैं।
ये जातर क्यों मनाते हो आप लोग?
ज़्यादातर हमारी इसीलिए मनाते हैं सर कि हमारे पीढ़ी दर पीढ़ी से मनाते आ, आ रहे हैं। जो भी कुछ हमारे गांव में बीमारियां आ जाती है तो हम माता जी को सेतारते हैं, बुलाते हैं और हमारा बड़वा धुनाते हैं। उसके बाद हम कोरा मापला देते हैं माता जी को, एक पाठ भी देते हैं और ये हमारा बाबा देव है, कसुमोर देव है, उसको हम बकरा देते हैं। और हमारे गांव में जो भी बीमारी फंस जाए वो हमारा माता जी और बाबा देव निकाल देते हैं और हमारा गांव सोखा हो जाता है। उसके बाद हम क्या कमाई करते हैं, पानी गिर जाता, कमाई करते हैं तो माता जी को हम बोलते हैं कि माता जी हमारा अच्छी फसल पका दे माता श्री तेरे नाम से हम बूटे सड़ाते हैं, सड़ाएंगे करके हमें फिर नवाई करते हैं, बूटे यहाँ सड़ाते हैं और उसकी धूप ध्यान करते हैं माता जी के
अच्छा, जब तक भुट्टे यहाँ नहीं चढ़ाते हो जब तक आप लोग नहीं
तब तक हम मुंह में नहीं डालते हैं बूटे।
खाते। और क्या क्या करते हो इसमें आप?
इसमें फिर हम माता जी को मतलब जो भी हमारी कहीं भी समस्या आ जाए, बीमार पड़ जाए कुछ भी, तो माता जी के पास आकर हम हाथ जोड़ के गठन बांधते हैं, मानत रखते हैं कि माता जी मेरा बच्चा अच्छा हो जाए तो माता जी तेरे को हम कोरा दारू और अच्छा तरह से मुर्गा चढ़ाएं।
तो आपकी ये मनोकामना पूरी हो जाती?
हमारी कामना पूरी परंपरा से करती है माता जी। और इन इस आंगन में हम पैदा बड़े हुए, खेलते फिरते माता जी के आंगन में खेलते फिरते बड़े हुए।
कितने समय से करते आ रहे हो आप?
हमारे क्या है कि हमारी पीढ़ी दर पीढ़ी दो सौ ढाई सौ साल पुरानी है, जब से करते आ रहे हैं बाप दादा के बाप।
आपका नाम क्या है?
मेरा नाम फतिया देवल, मैं किसान हूँ साहब, खेती करता हूँ, पर हम माता जी का बहुत भरोसा करते हैं और ये बाबा देव का बहुत भरोसा करते हैं।
क्या करते हो आप? आने वाली पीढ़ी हमेशा ऐसे ही करते रहे?
आने वाली पीढ़ी को हम सिखा रहे हैं, पीढ़ी हमारी ऐसी कैसी माता जी की पूजा करेंगे और बाबा देव की पूजा करेंगे तो हमारे गांव में कुछ बीमारियां नहीं आए। और अच्छी तरह से अगर पानी एक महीने रुक जाए, पानी नहीं आए, तो मा, माता जी को हम आकर माता जी की पूरी रात यहाँ गहना करते हैं। उसके बाद बड़वा धुनाते हैं। माता जी बोलती है कि मैं आज नहीं लाऊंगा पर दो दिन इस तारीख को पानी ज़रूर मैं लाऊंगा। तो इधर से बादल निकलते हैं और माता जी हमारे गांव में पानी गिरा देती है। इसीलिए हमें पूरा इस माता जी के ऊपर चल रहे हैं, विश्वास है हमारा।
आने वाली पीढ़ी को भी आप यही सिखाना चाहते हैं?
हाँ, ये आने वाली पीढ़ी को भी ये सिखा रहे हैं ऐसा।
मेरा अब सिंह तड़वी।
आप यहाँ के तड़वी हो।
हाँ तड़वी।
अच्छा, जातर में क्या करते हैं और कैसे करते हैं, आप बताओ इसके बारे में।
हम जातर में करते मतलब पानी गिरी जाए, पानी के गिरा बाद मतलब सलावणी करते, सलावणी करते करया बाद मतलब दंड टाकते तो जातर का तो रात भर में तड़वी मेरे घर पे मतलब ढाक बजती, ढाक बजती। दिन भर में सुबह उठ के बड़वा को धुनावते, दारू पिलाते और फिर सुबह में करीबन दस बारह बजे बाद माता जी के पास आइए, माता जी के पास दूध लाविए और दारू लाविए और फिर तेने बाद माथा धोविए और आंगन मतलब लिपि से लिपिए, हाँ गाय के गोबर से लिपिए और
गाय के गोबर
कहाँ पे लिपते?
हाँ यहाँ पे लिपते हैं माता जी के पास।
माता जी के पास।
माता जी के आंगन में।
हाँ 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 भजन पर चलते हैं।
अच्छा, रात भर भजन भी चलते?
तेने बाद हम मतलब नेवत करते, मतलब सावल और दूध खीर बनाते, खीर का मतलब पूजा पाठ करते माता जी के पास।